असलाम अलेकुम प्यारे बच्चों आज हम बढ़ेंगे शेरे मेरित मैसूर टीपू सल्तान प्लास छटी जुनूबी हिंदस्तान में मैसूर एक तारीखी शेर है आए से तक्रीमन गाई सो साल पहले इसलाके में हैदर नाम अली हैदर अली नाम के एक सपाही था वो अपनी हिमत और खोसले से तरकी करता हुआ मैसूर की रियासत हुकूमत का हुकूमरान बान गया अठारी सदी के आखरे हिस्से में अंग्रेजों ने मदरास में अपना प्रदार काइम कर लिया हो चाहते थे कि एक एक करके जुनूबी रियासतों को जेर कर रहे और अपनी हुकूमरानी काइम कर ले अंग्रेजों ने बास देशी रियासतों की मदद से हैदर अली की कोड क तो खुतुना चाहा लेक्ट में कामियाभी हासल नहीं हुई ये टीपु सल्तान कहा था जुनूबी हिंदोस्तान मैसूर के एक तारीखी शहर में आए सो कितने डाई सो साथ पहले इस अलाके में कुन रहता था हैदर अली नाम के सपाई था वह बहुत ही खुसले वाला था और वह मैसूर रियास्त का क्या था हुकुम्रान उसने अठार्मी सदी के आफ़र में क्या किया था मदरास में अपना इक्तदार हो गया ताकत काईमकार ली थी वह चाहता था कि एक एक करके जलूबी रियास्तों को जेर करें ताकि उन्हें तंग करें जेर करना हो गया काबू करना फटर करना हो और अपनिक्णानी काइंकार अंग्रेजों ने बाद देशी रिहासंत्त की मदद से हेदर अली की कोट को कुचल ना चाहा किसी हेदर अलीगी लेकन ऊंग्रेजों की नहीं हुई है यह द्रेज निटेह में गने समझे रहा था उसमें तन्हीं समझे नहीं अब वहाना तो और वह को मसलसल वह दै उंको शिकस्टे दे रहा तो एपनी वहालियर हो लोहां मनमाना हो गया कायल का रहा था अपनी बाकरी से हैस我在 1782 में औस का इंतकार हो गया किया चैने मिन उसके बैटे फतर अलिर्टीकु की उमर 20 साल थी चोंसका बेटा धे टीकु उसकी ऊमर कितनी थे उस वक्त भी साथ हैदर ने टीपू की आला तारीम तालीम का इंतजाम किया था और इसको वेटरीन जन्गी तरबियत दिलाई थी वह अपने बाप की तरह बाहिमत खुस्लामाद और बलेर था सेर्बत अफरीक में भी टीपू को शेर का शिकार बहुत पसांद था हैदर अली हैदर ने ठीपू सल्तान के लिए बहुत ही तालीम वह ज के लिए लौट ही इसने बहुत ही अच्छा म किया था वह इसको जादा कोसी तालीम दे रहा था जंगी वो टीपु सल्टान भी अपने बाप की तरह हिमत वाला और खोसे वाला और बादर बना जाता था उसको सेर तफ्रीक का बहुत ही शोग था और उसको शेर का शिकार करना भी बहुत पसंद था वो तलवार से शिकार करता था शेर को बंदूग से मारना वो बुजदिली समयता था वो क्या करता था शेर किस तरह मारता था तलवार से ना के बंदूग से बंदूग से मारना शेर को मारना वो क्या समयता था बुजदिली उसके तखते निशीन होने से पहले का वाक़ है कि एक रोस टीपू एक फ्रंसीसी अफसर के साथ शकार को गया शेर सामने आया तो अफसर ने बुदू तांगी टीपू ने उसको रोक दिया उधर शेर तेजी से उने दोनों पर लपका टीपू ने बिल्ली किसी तेजी के साथ चपट का शेर पर वार की और तलवार के एक ही वार में शेर की चार्ट आगी उसके जिसम से एला कर दी फ्रंसीसी अफसर ये देखका दांग रहागे उस वाकिक बाद से टीपू शेर मेसूर के नाम से याद किया लगता है कि कि एक बार वो किसी के साथ गया किसी फ्रंसीसी ऐसे त्रवा आपको के साथ शकार को गया, जैसे से शकार सामने आए, अपसर ने क्या किए बंदूग निकाल लिया, बंदूग टीप्वनी उसको रोका कि तुम बंदूग मत अठाओ, वो शेर की तरफ ऑन तेज़ी से उंपे लपका, टीप्व सल्दान ने क्या कि आतीम वालत हेदर के साथ बोसे जंगों में शरीक हो चुका था जब वो तख्ते निशीन हुआ तो जंग के बाद अचारों तरफ चाय हुए थे अंग्रेज बार बार रियासत पर हमले कर रहे थे कि उनके वह उसके रियासत पर कबजा करना चाहते थे लेकर दो साल मसलसल जंग के ब तरफ मिला तो उस वकट चारों तरफ क्या था जंग के बाद अच्छाय हुए थे अंग्रेज बार बार क्या करते थे हमला करते थे उन्होंने रियासत पर कबजा करना चाहा लेकर लगातार जंग होने के बास सताना सो चरासी में ठीपू सल्तान यांग्रेजन को अपनी शरत पासला करने के लिए मजबूर कर दिया आखरकार उसने क्या किया उसे उन्हें मजबूर किया स्वला करने पर बस आज हम इतना ही पढ़ेंगे